Hi everyone, welcome to the another new episode of Stock Watch 2.0। दोस्तों, स्टॉक वॉच सीरीज़ का ये 2.0 सीरीज़ है जहाँ पे हम हर वेडनेसडे को इवनिंग में एक स्टॉक का डिटेल एनालिसिस देखेंगे। तो आज भी एक स्टॉक का डिटेल एनालिसिस देखेंगे और कौन सा वो स्टॉक है अगर आपको ये जानना है इस वीडियो का आप एंड तक देखिए। हाय एवरीवन, मेरा नाम है Yagnesh Patel और आज का स्टॉक वॉच 2.0 का जो स्टॉक है वो है, मैं यहाँ पे ओपन करके दिखा देता हूँ आपको, Star Cement Limited. जी हाँ दोस्तों, very amazing setup we have found in this stock. कुछ अमेजिंग फैक्ट्स है जो मैं आपसे शेयर करूँगा अभी। और जनरली हम देखते हैं multi time frame analysis, but आज हम सिंगल टाइम फ्रेम एनालिसिस देखने वाले हैं जो कि है डेली टाइम फ्रेम। सो उसमें भी कंफर्मेशन लिए जाते हैं। तो सबसे पहले अगर हम देखते हैं तो स्टॉक को यहाँ पे आप देख पा रहे हो, जो लास्ट ट्रेडिंग सेशन है सेवन सितंबर, वो एक बहुत ही अच्छा बुलिश कैंडल फॉर्म किया है यहाँ पे और एक रेंज था कंसोलिडेशन, उसके बाहर आते हुए दिखने को मिल रहा है। सो ये एक बहुत ही अच्छा सिग्नल है। सबसे पहला तो आई कैचिंग ये कैंडल ही हो गया यहाँ पे। हाँ, चीज़ें हम धीरे धीरे देखते हैं। हम देख रहे हैं कि स्टॉक लगातार आप देख पा रहे हो पिछले काफ़ी महीनों से, एक साल से, पिछले अक्टूबर से अगर देखें तो लोअर बॉटम्स फॉर्मेशन कर रहा है। और यहाँ पे हमने देखा था मई मंथ के अराउंड में एक बॉटम बनाया था, दूसरा बनाया था जून के अंदर, जून जुलाई में, जो कि एक सेम बॉटम था। इसके बाद अगर आप देखो तो प्राइस थोड़ा सा हायर साइड फॉर्मेशन देखने को मिले, मतलब कि यहाँ पे एक बॉटम दिखा, यहाँ पे दिखा, यहाँ पे दिखा। सो वन टू एंड थ्री। सो पहले हमने देखा था लोअर बॉटम्स, अभी हमें यहाँ पे दिख रहा है हायर बॉटम्स, एच बी बोलेंगे हम इसको। सो ट्रेंड जो था लोअर बॉटम्स वहाँ से चेंज होके हायर बॉटम्स पे जा रहा है, मतलब कि ये जो डाउन ट्रेंड था it has been reversed. So सबसे अच्छा यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है trend reversal on a daily time frame. So इसको ध्यान में रखिए। दूसरा है कि एक अच्छा अपमूव हुआ, उसके बाद स्टॉक अच्छा खासा कंसोलिडेट हुआ है। ये आप देख पा रहे हो जुलाई एंड में यहाँ पे एक अच्छा रैली हुआ है और ये सितंबर मतलब पूरा वन मंथ ये कंसोलिडेट किया है, which is a very good sign at a time of reversal. Generally अगर मार्केट ऐसा नीचे आया स्टॉक और सीधा ही ऐसा चला गया तो आपको मौका नहीं मिलेगा जल्दी, बट यहाँ पे क्या कर रहा है, मार्केट नीचे आया और ऊपर गया, फिर कंसोलिडेट कर रहा है। सो ये आपको मौका दे रहा है कंसोलिडेशन के बाद ब्रेकआउट पे हम इसमें अच्छे से एंट्री कर पाए। सो ये चीज़ आप ध्यान में रखिए। दूसरा अगर हम बात करें, so very good important moving average जो मैं यूज़ करता हूँ ये है, जिसका स्लोप साइड अप साइड है 55 SMA है ये, जिसका स्लोप अपवर्डिंग है आफ्टर गुड डाउन ट्रेंड, या स्लोप यहाँ से चेंज हो रहा है। That's a amazing sign. One more thing, जो ब्लू लाइन दिख रही है वो है 20 EMA। सो 20 EMA पे ये कंटिन्यूसली सपोर्ट यहाँ पे ले रहा है। 20 EMA is also rising and stock price consolidation में भी इस तरीके से सपोर्ट पर होल्ड कर रहा है, which is extremely bullish signal, extremely extremely bullish signal. So उसको भी आप ध्यान में रखिए। सो, एक और चीज़ हमें देखेंगे कि यहाँ पे जो वॉल्यूम्स हुए, ये रैली में बहुत ही तगड़े वॉल्यूम हुए, बहुत ही शानदार वॉल्यूम हुए, और कंसोलिडेशन में अगर आप देखोगे वॉल्यूम्स में कुछ खास इजाफा नहीं दिख रहा है। बट जैसे ही टाइम ऑफ ब्रेकआउट में इसको थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ, जैसे ये बुलिश कैंडल आया, ये रेंज निकाला इसने, आप देख पा रहे हो एक्सट्रीमली हाई वॉल्यूम, जो एवरेज वॉल्यूम है उससे कई गुना ज़्यादा वॉल्यूम हुआ है यहाँ पे। So that's a amazing sign. Okay, one more thing शायद काफ़ी लोगों के लिए नया हो सकता है कि ये जो अप ट्रेंड मार्केट में हुआ 86 से 99 तक का, उसमें काफ़ी अच्छे वॉल्यूम्स हुए। उसके बाद आप देखो जो बेरिश कैंडल हुए, यहाँ पे है, यहाँ पे है, वहाँ पे आप देखिए वॉल्यूम्स नहीं है, मतलब सेलर्स वॉल्यूम नॉट हाई। जब बुलिश कैंडल आया यहाँ पे वॉल्यूम्स अगेन कमिंग अप। जैसे जैसे फिर से आप देख पा रहे हो यहाँ पे, यहाँ पे, सो बेरिश कैंडल है, बट यहाँ पे आप देख पा रहे हो वॉल्यूम्स कुछ खास नहीं है। फिर से बुलिश कैंडल आया जो कि इसने रेंज भी निकाला है, वॉल्यूम्स आर वेरी हाई, मतलब कि प्राइस ऊपर जा रहा है तब वॉल्यूम काफ़ी हद तक ज़्यादा बढ़ रहा है, which is a condition number one in volume matrix. So अगर आपने वॉल्यूम मैट्रिक्स नहीं सीखा है, मेरा बेसिक Technical Analysis का paid course है जिसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दूंगा, वहाँ से आप एनरोल कर सकते हो और सीख सकते हो, because volume matrix is very very important. Okay, अभी देखते हैं मोमेंटम। मोमेंटम में आप देखिए RSI is crossing 60 zone, extremely bullish, extremely bullish. काफ़ी टाइम कंसोलिडेट किया है इसने यही रेंज में, so that's amazing sign. Okay, and one more thing, there is a MACD, MACD है ये, जिसका पॉजिटिव टेरिटरी में जीरो के जीरो लाइन के ऊपर क्रॉसओवर देखने को मिल रहा है, positive MACD crossing the the nine EMA line. Okay, so which is again very bullish sign, bullish sign बोलेंगे इसको, इसको बुलिश क्रॉसओवर भी बोलते हैं काफ़ी लोग। सो, यहाँ पे मोमेंटम के दोनों इंडिकेटर हमें अच्छे सिग्नल दिखा रहा है। एक और चीज़ यहाँ पे मैं मेंशन करूँगा, which is extremely again one more dimension. यहाँ पे ये जो स्विंग बना है उसका ब्रेकआउट हुआ था यहाँ पे, ये स्विंग का breakout which is has which has been continuously preventing. ये स्लो, ये जो CIP बोलेंगे इसको, जो ब्रेक नहीं हुआ है और कंसोलिडेट कर रहा है और उसका ब्रेकआउट भी देखने को मिल रहा है, that's a amazing sign. So these are the few reasons, मैंने काफ़ी सारे रीजंस यहाँ पे मेंशन किए on a single time frame. Comment section में ज़रूर बताइए सीक्वेंस एनालिसिस जो मैंने यहाँ पे दिखाया है उसका सीक्वेंस आप डालिए नीचे कमेंट सेक्शन में, तो हेल्प मिलेगी काफ़ी लोगों को। ओके, और वीडियो अगर चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करिए, मैक्सिमम लोगों तक पहुंचाइए इस वीडियो को। अभी बात करते हैं इसके लेवल्स की, कहाँ पे एंट्री कर सकते हैं। वन डिस्क्लेमर है, ये कोई भी बाय और सेल रिकमेंडेशन नहीं है। हम चार्ट एनालिसिस लर्निंग के लिए सीख रहे हैं, जो एनालिसिस हमको यूजफुल हो पाए। सो 97.10 का इसका क्लोज है, आखिरी क्लोज। सो 97.50 से लेके जो इसका लो है आज 93.85, सो हम 93 तक इसको ऐड करेंगे। ये हो गया हमारा एंट्री जोन। काफ़ी नीचे के मैं लेवल्स दे रहा हूँ। ये जोन के अगर हमें मिला, थोड़ा बहुत नीचे मिला हमें, तो हम और एंट्री करेंगे, ठीक है। सो 97.50 से 93 तक हम इसमें एंट्री करेंगे। ओके, और स्टॉप लॉस कहाँ प्लेस करेंगे? बहुत ही अच्छा कंसोलिडेशन यहाँ पे देखने को मिल रहा है। एक फॉल्स यहाँ पे नीचे के साइड गैप डाउन भी दिखा था, उसका लो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है, वो है 91 का। सो मैं 91 का स्टॉप लॉस प्लेस करूँगा, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। सो ये हमारा स्टॉप लॉस हो गया। 97 से 93 के बीच में हम एंट्री करेंगे। टारगेट कहाँ पे फोकस करेंगे? <clears throat> तो आप स्विंग के हाइज ले सकते हो, मल्टीपल चॉइस है, फिबोनाची भी यूज़ कर सकते हो। सो मैं सिंप्लिसिटी यहाँ पे रखने वाला हूँ, तो हम देखेंगे कि स्विंग का हाई कहाँ पे अच्छे से बन रहा है। आप देख पा रहे हो ये एक सपोर्ट ब्रेक हुआ था, जो कि बाद में एक रेजिस्टेंस का काम किया। सो तो ये एक इंपॉर्टेंट एरिया होने वाला है रेजिस्टेंस का, जिसको मैं मार्क कर देता हूँ, और विच इज़ अराउंड 105, 105 का हमारे टारगेट मिल सकता है पहला। और दूसरा टारगेट भी हम मार्क कर लेते हैं। यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है 111 पे रेजिस्टेंस दिखा था काफ़ी बार, और मूविंग एवरेज से नीचे गिरा है स्टॉक, और गैप भी है यहाँ पे। सो 111, 112, तो हम यहाँ पे 110 का टारगेट लेके चलेंगे। 110 11 के अराउंड में दूसरा टारगेट लेके चलेंगे। So this is the whole analysis about Star Cement Limited in Stock Watch 2.0 series. Comment section में ज़रूर बताइए the sequence of the analysis, because हमने ये एक सिंगल टाइम फ्रेम पे पूरा एनालिसिस किया हुआ है। आशा रखता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया हो, कुछ सीखने को मिला हो। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, good bye everyone and happy trading.